स्पोर्ट्स में सुपरस्टिशंस कोई नई बात नहीं है। सबका अपना अपना तरीका होता है सुपरस्टिशंस का। जैसे फुटबॉल में कोई राइट बूट पहले पहनता है या तो कोई लेफ़्ट बूट पहले पहनता है। आपने सुना तो होगा कि टोनी क्रूस ने 10 साल तक सेम फुटबॉल बूट्स पहने थे। पर फुटबॉल में एक ऐसी कहानी भी है जिस पे यकीन करना बहुत मुश्किल है। एक सौ साल के श्राप की कहानी। इस कहानी की शुरुआत होती है 1960 में एक popular Hungarian coach Bela Guttmann से। 1959 में गटमैन को Benfica FC as a head coach appoint करता है और वो इमीडिएटली 20 सीनियर प्लेयर को रिमूव कर देते हैं और न्यू प्लेयर को टीम में परफॉर्म करने का चांस देते हैं। उस वक्त भी Real Madrid डोमिनेट करता था यूरोपियन फुटबॉल को, लगातार पाँच बार European Cup जीतकर। पर इस विनिंग स्ट्रीक को खत्म किया गटमैन की Benfica ने। 1960-61 सीज़न में जब उन्होंने बार्सिलोना को 3-2 से हराया यूरोपा लीग फाइनल में, और एक साल बाद एक टफ गेम में Real Madrid को 5-3 से यूरोपियन फाइनल में हरा के। Benfica लगातार दो बार European Cup जीता था तो सबको लगने लगा कि Benfica यूरोप का एक नया बेस्ट क्लब बन के उभरेगा। अब लगातार दो ट्रॉफीज जीतने के बाद गटमैन ने क्लब के बोर्ड मेंबर से अप्रोच किया कि उन्हें कुछ बोनस अमाउंट भी दिया जाए, पर नए elected president Antonio Carlos Cabrera ने उनकी रिक्वेस्ट रिफ्यूज कर दी। और एक बहुत बड़े आर्ग्यूमेंट के बाद गटमैन क्लब से रिजाइन कर देते हैं और कहते हैं कि अगले सौ साल तक भी ये टीम कभी यूरोप कप नहीं जीतेगी। और उस दिन के बाद Benfica European Cup के आठ बार फाइनल में जा चुका है और आठों बार हारा है। पहली बार 1963 के फाइनल में जहाँ 2-1 से एसी मिलान जीतता है और Benfica हारता है। दूसरी बार सैन सीरो स्टेडियम जहाँ 1-0 से हार जाते हैं। मैच के लास्ट मिनट में जब जैर डी कोस्टा एक इजी गोल मारता है गोलकीपर कोस्टा परेरा के पैरों के बीच में से, लोगों को लगने लगा था कि गटमैन की बात शायद सच होने लगी है। 1968 में Benfica को तीसरा मौका मिला अपना जिंक्स तोड़ने का। उनके ओपोनेंट मैनचेस्टर यूनाइटेड कोई आसान टीम नहीं थी। जॉर्ज बेस्ट और बॉबी कार्ल्टन जैसे सुपरस्टार से सजी हुई टीम थी। 90 मिनट्स खत्म होते होते एक एक से गेम लॉक था। फिर बारी आती है एक्स्ट्रा टाइम की। अगले सात मिनट में मैन यूनाइटेड तीन गोल मार देता है और गेम खत्म हो जाता है फोर वन पे। अगले दस साल तक Benfica वेट करता है European Cup के फाइनल में खेलने के लिए। बहुत सारे Benfica फैन का यह भी मानना था कि 1981 में गटमैन की मृत्यु हो गई है तो शायद उनका शाप भी खत्म हो गया होगा, पर ऐसा होते हुए दिख नहीं रहा था। 1983 के यूएफा फाइनल में 2-1 से फिर से हार जाता है अगेंस्ट एंडरलेक्ट। 1988 में Benfica फिर फाइनल में पहुँचता है और अपना जिंक्स तोड़ने की पूरी कोशिश करता है। 90 मिनट और एक्स्ट्रा टाइम में स्कोर था 0-0। कोई भी टीम स्कोर नहीं कर पा रही थी। मैच जाती है पेनल्टीज में, जहाँ पे 6-5 से पीएसवी Benfica को हरा देता है।
और दो साल बाद फिर से हारते हैं against the Italian giant AC Milan. AC Milan उस वक्त की सबसे टफ टीम होती थी। एक के बढ़कर एक खिलाड़ी थे उनके पास, जैसे Van Basten, Maldini, Baresi, Ancelotti, Rijkaard और रड गलिट। ये कुछ नाम थे उस टीम के। 1989-90 का फाइनल वियना ऑस्ट्रिया में था, जो कि गटमैन की फाइनल रेस्टिंग प्लेस है। यहाँ तक भी कहा जाता है Eusebio da Silva इतने डिस्परेट थे Benfica को जीतते हुए देखने के लिए कि वो अपने फॉर्मर कोच Béla Guttmann की ग्रेव पे गए थे माफ़ी मांगने के लिए, पर फिर भी Benfica वन ज़ीरो से हार गया। नए डेकेड में Benfica धीरे धीरे एक कमज़ोर टीम बनती चली गई और यूरोपियन Football में उनकी पावर कम होती चली गई। 2013 में सातवीं बार Benfica फाइनल में पहुँचा था European Cup के, जहाँ पे उनका मुकाबला चेल्सी के साथ था। मैच के सिक्सटीएथ मिनट में फर्नांडो टोरेस चेल्सी के लिए गोल मारते हैं। सिक्सटी एट्थ मिनट में Benfica को एक पेनल्टी मिलती है, जिसपे कार्डोजा स्कोर वन वन कर देते हैं। मैच की लास्ट मिनट पे एल्वानोविच एक कमाल का हेडर मार के मैच चेल्सी को जिता देते हैं। 2014 में फिर से यूरोपा लीग के फाइनल में जाते हैं। इस बार सेविला एफसी से फाइनल में मैच था, पर अब फिर से बात उठने लगी थी गटमैन ने दिए हुए शाप की। लेकिन मैच से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में Benfica के कोच जॉर्जीजस ने कहा था कि ये सिर्फ एक सुपरस्टिशन है और बहुत सारे प्लेयर्स को स्टैटिस्टिक्स का पता नहीं है, ये सिर्फ एक अंधविश्वास की बात है बस। Benfica फोर टू से पेनल्टी में मैच हार जाता है और Benfica के कोच जॉर्जीजस के पास हार का जवाब नहीं होता है। कैप्टन लुइसाओ कहते हैं कि एक बार फिर से फाइनल में बॉल गोल में जा ही नहीं रही थी। अब इतनी बार फाइनल में हारने के बाद Benfica के फैंस को लगता है कि शायद curse real है और अभी तो कर्स के इकसठ साल ही पूरे हुए हैं और थर्टी नाइन इयर्स बाकी है। आपको क्या लगता है? कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि ये शाप रियल है या फेक।